लोकसभा चुनाव 2024 की घोषणा हो गई है और अगर हम कानपुर की बात करें तो यहाँ पर चौथे चरण में मतदान होना है। चुनाव आयोग के अनुसार कुल सात चरणों में इस बार भी ये चुनाव होने वाला है और कानपुर एक बड़ा औद्योगिक शहर है और सबसे बड़ी बात यह है कि एक समय इसको मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट कहा जाता था, व्यापारी वर्ग से संबंधित ये शहर है और यहाँ पर मतदान होना है तेरह मई को। जी हाँ, यहाँ पर तेरह मई को मतदान होना है, चौथे चरण में ये मतदान होगा और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर वोटरों की संख्या भी बड़ी है। कुल अगर हम कानपुर की बात करें तो इसमें दस विधानसभाएं आती हैं, जिसमें से पाँच विधानसभा कानपुर की जो कानपुर नगर लोकसभा सीट है उसके लिए आती है और चार विधानसभा इसमें शामिल होती हैं अकबरपुर लोकसभा सीट में और एक मिश्रिख में जाती है। लेकिन ये पूरी दसों विधानसभा मिलाकर अगर हम कानपुर में कुल मतदाताओं की बात करें तो पैंतीस लाख छिहत्तर हज़ार के आसपास पूरे मतदाता हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी तक पुरुष से महिला का जो रेशियो था वो रेशियो इस बार बढ़ गया है। जो अभी तक आठ सौ इकतालीस महिलाओं का रेशियो था एक हज़ार पुरुषों के ऊपर, वो बढ़ के आठ सौ इकहत्तर हो गया है। दूसरी बात, अब की बार जो भी पचासी साल से ज़्यादा उम्र के वोटर्स हैं उनके लिए एक विशेष व्यवस्था की गई है कि बैलेट पेपर से वो लोग चुनाव दे देंगे और इसके लिए जो भी अन्य ज़रूरत होगी वो भी जो प्रशासन है वो मुहैया कराएगा। इसके अलावा हर विधानसभा में एक पिंक बूथ भी रहेगा जहां पे पूरा वहां का जिम्मा महिलाएं संभालेंगी। इसके साथ ही साथ दिव्यांग के जनों के लिए भी विशेष व्यवस्था की गई है, जो ऐसे बूथ बनेंगे जो कि दिव्यांग फ्रेंडली होंगे और वहाँ पर जब भी दिव्यांग जाएंगे तो बहुत आसानी से वहाँ पर अपना वोट दे सकते हैं। इसके अलावा जो मॉडल बूथ की एक प्रक्रिया हर चुनाव में हम लोग को देखने को मिलती थी वो भी इस बार देखने को मिलेगी और मॉडल बूथ भी बनाए जाएंगे। अब हम आ जाते हैं कानपुर लोकसभा और अकबरपुर लोकसभा सीट पर। कानपुर लोकसभा सीट की अगर हम बात करें तो अभी तक चाहे गठबंधन के प्रत्याशी हो और चाहे भारतीय जनता पार्टी, दोनों ने ही अभी तक अपने अपने पत्ते नहीं खोले हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, मायावती ने भी अभी तक बसपा से प्रत्याशी नहीं उतारा है, इसका मतलब वो पत्ते भी नहीं खुले हैं। हमेशा से ये देखने में रहा है कि अगर हम कानपुर लोकसभा सीट की बात करें तो जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है और ख़ासकर भारतीय जनता पार्टी, वो अपनी जो सबसे लास्ट की लिस्ट होती है उसमें कानपुर सीट के प्रत्याशियों के नाम की घोषणा होती है। यानी अगर हम तीनों की बात कर लें, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो चाहे गठबंधन के प्रत्याशी हो, जो कि कांग्रेस को फिलहाल ये लोकसभा की सीट गई है गठबंधन के तहत, और बसपा यानी मायावती, उन्होंने तो पहले ही डिक्लेयर कर दिया है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी। तो इन सबको देखते हुए अभी तक ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर कानपुर लोकसभा सीट पे कौन सा ऐसा प्रत्याशी होगा जो चाहे भारतीय जनता पार्टी चाहे गठबंधन और चाहे बसपा, वो कौन-कौन अपने प्रत्याशी उतारते हैं। इसी तरह से अगर हम बात करें अकबरपुर सीट की, तो अकबरपुर सीट के लिए अब ये कयास वाली बात खत्म हो चुकी है, क्योंकि वर्तमान सांसद देवेंद्र सिंह भोले को बीजेपी ने फिर से उतार दिया है मैदान में और इसके साथ ही साथ वहां से कई बार चुनाव लड़ चुके राजा रामपाल, जो कि फिर से उनको टिकट दी गई है गठबंधन की तरफ से, तो वो देवेंद्र सिंह भोले के सामने अपनी ताल ठोकेंगे। तो कुल मिला के अगर दोनों लोकसभा सीटों की बात करें तो एक तरफ जहां पर अकबरपुर सीट पर बिल्कुल तस्वीर साफ हो चुकी है, वहीं पर कानपुर लोकसभा में अभी कुछ भी खुलासा नहीं हो पाया है। अब देखना ये होगा कि चुनाव की तारीखें तो आ गई, लेकिन अब प्रत्याशी कब तक आता है। कैमरामैन अनिल के साथ अनुराग अग्रवाल, टीवी नाइन, कानपुर।